असलालेकुम , वेलकम टू शाहीन्स कोकिंग और आज हम बना रहे है गुजराती मुठिया हमने इसका पहले भी बनाया हुआ था वह वेजिरीबस मुठिया था और यह दाल के साथ हम बनाएंगे एंड राइ फ्रेश इसके लिए हमें पहले मुठ्या बनाना है मुठ्या बनाने के लिए बाजरे का आटा मैंने 500 ग्राम लिया है और इसमें एक चमच जिंजर गालिक हरी मिर्ची का पीश अड़ कर दिया अब इसमें एक चमच तेल दाल दिया है अब इसमें नमक मिलाके इसको पूरा मिक्स कर देंगे अच्छे से पहले तक ये पूरे आटे में मिक्स हो जाए मिसाला सौरी अगर मेरी आवास बारी लग रही है नहीं तब भी ठीक नहीं थी इसमें अब पानी मिलाकर इसका पूरा आटा गून लेंगे ज्यादा कड़क नहीं ज्यादा नरब नहीं नॉर्मल अब मैं इसके बनाऊंगे मुठ्या ये बिलकुल ऐसे ही बनाने या आप चाहे जैसा शेफ दे दो बड़ ओरी शमुठ्या ऐसे ही होते हैं यह बने बना दिया मुठ्या अब इसको रखते हैं साइड में यहां मैंने 500 ग्राम पहाड़ी दाल भी पूलते इसको या वो जो नॉर्मल मिलती है मिक्स दाल वो लिया है इसको बॉयल कर लिया अब तिए एक कड़ाई में 2 चमच तेlles दालों के यह मैंने ली एक फेश ड्राय फेश है सुखी मची कोई भी ले सकते हो आप कोई भी मची होनी чाहिए पर सूखी होनी चाहिए एक दम सुख्यमची इसको मैंने फ्राइगाए को मसाला नमक जबी बस फ्राइए करके इसको रखन जानाय साइड पर अब उसी तेल में हम डालेंगे एक चमज मेथी और कड़ी पता यह दाल कि अब इसमें हम डालेंगे जिंजर गालिक और मिर्ची का पेस्ट अद्रगलसर मिर्ची का पेस्ट दालके इसको थोड़ा भूनेंगे अच्छे ज़े अब इसमें मैंने दाला है एक चमज हल्दी एक चमज लाल मिर्ची का पाउडर और अब इसको फिर से मिक्स करके अच्छे से थोड़ा सौटे करेंगे अब इसमें मैंने एक गब को करनेट पेस्ट दा रहा है खुपरा पीस के थोड़ा सा पानी दालके इसको पेस्ट बना लो और फी यूज कर लो इसको थोड़ा मिक्स करेंगे और फिर मैंने दाला नमक थोड़ा पकने देंगे चार से पांच मिनिट मीडियम फ्रेम पे अब अब इसमें हम उबली हुई दाल दालेंगे मैंने दो सीटी के साथ प्रेशर को करके दाल को पकाया है आप चाहे तो नॉर्मल उबा ले और यह मिक्स दाल आपको बजार में कहीं भी मिल जाएगी पहाडी मिक्स दाल भी बोलते है इसको तो यह मैंने सारी दाल ले ली इसमे मूंग दाल है चैना दाल है सारी दरा के दाल है और यह मैंने दाल दिया अगर आपको पानी कम पढ़ रहा है तो आप एक लास और पानी दाल सकते मेरे पास अल्रेडी पानी था बॉयल में मिक्स किया हुआ तो बस अभी एक बोल आने दे उसके बाद मुठ्या दाल दे दस से पंदरा मिट एक्दम स्लो पे पकने देंगे धीमियाज पर दस से पंदरा में धग कर पकने देना है ताकि वह मुठ्या पक जाए पुरा दाल में मिक्स होकर और बस हमारा मुठ्या रेडी है दाल वाला अब बस मैंक चक कर रही ती पकाए यानि हो गया है अल्मोस्ट अब अब बस यह रेडियम उठ्या अब इस पे मैंने उपर से सुखी मची डाली आ लिए नमक नहीं मसाला नहीं कुछ नहीं बस इसके उपर खाली गानिशिंग के लिए सुखी मची दाले और उसको सुखी Hence होता है, so I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो, thank you so much for watching, please like, share and subscribe, Allah Hafiz